हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 12.1 का Question number 14। Question number 14 क्या कहता है कि divide 20 pens between Sheila and Sangeeta in the ratio of three ratio two. अब यहाँ पे हम मान लेते हैं कि हमारे पास 20 पेन है और हमें शीला को देना है और संगीता को देना है, और किस तरह से देना है, थ्री Ratio टू में देना है। मतलब क्या हुआ कि अगर हम 3 पेन जो है वो शीला को दे रहे हैं तो संगीता को हम 2 पेन देंगे। तो हमारे पास अगर 20 पेन हैं और हमने 3 जो है वो शीला को दे दिए और 2 जो है वो संगीता को दे दिए, तो हमारे पास से कितने पेन निकल गए, थ्री प्लस टू यानी कि 5 पेन। तो हमारे पास से 5 पेन गए और 5 में से 3 जो है वो शीला के पास हैं और 2 जो है वो संगीता के पास हैं। इस तरह से हमारे पास तो 15 अभी बचे हैं क्योंकि हमने 5 दे दिए तो 15 बचे। 15 में से फिर अगर हम देंगे तो शीला को 3 देंगे और संगीता को 2 पेन देंगे, यानी कि यहाँ पे 15 बचे तो फिर 3 2 करेंगे तो फिर 5 जाएंगे। इस तरह से 10 बचेंगे तो फिर 3 और 2 देंगे तो ये फिर 5 बचाएंगे। इसके बाद में ये 5 बचेंगे तो 3 2 और ये 5 आएंगे। तो इस तरह से अगर हम देखें तो शीला के पास कितने पेन आएंगे, इतने, इन सबको ऐड कर लेंगे। संगीता के पास कितने आएंगे, इतने। तो ये तो हमने समझाने के लिए इस तरह से बता दिया, ठीक है। अब इसको हम प्रॉपर तरीके से लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे सॉल्यूशन डाल लेते हैं। तो यहाँ पे जो दे रखा है उसको पहले लिखेंगे, शीला Ratio संगीता कितना दे रखा है, थ्री Ratio टू। अब यहाँ पे एक बार में हमारे पास से कितने पेन जा रहे हैं, 5, ठीक है। और ये 5 आया कहाँ से, हमने इनको ऐड किया यानी इनके Ratio को ऐड किया। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सम ऑफ Ratio. तो सम ऑफ Ratio क्या आएगा, थ्री प्लस टू यानी कि 5। अब हम यहाँ पे निकालेंगे कि शीला को कितने पेन मिले और संगीता को कितने पेन मिले। तो अब यहाँ पे देखो, जैसे जब हमने जब हमने 5 पेन दिए तो 5 में से 3 जो है वो शीला को मिले और 2 जो है वो संगीता को मिले। तो यहाँ पे अगर हम 5 की बात करें तो 5 में से 3 जो है वो शीला के पास जाएंगे और टोटल कितने पेन हैं, 20 पेन्स। तो संगीत तो शीला के पास टोटल कितने पेन आ जाएंगे, यहाँ पे हम 5 को डिवाइड कर लेंगे, 5 फोर ज़ा ट्वेंटी, तो ये आएगा 3 इंटू फोर, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो 12 पेन्स मिलेंगे। और इस तरह से हम यहाँ पे ऐड करके भी देख सकते हैं शीला के पास कौन से पेन होंगे, three plus three plus three plus three, three four ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे ये 12 आएगा। संगीता के पास कितने होंगे, two plus two plus two, two four ज़ा एट, तो ये 8 आ जाएगा। संगीता के लिए भी निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे संगीता will get, संगीता के पास कितने आएंगे टोटल? अगर जब हमने फाइव दिए तो फाइव में से उसके पास कितने आते थे, टू आते थे। तो यहाँ पे हम पहले छोटे डिजिट से लिखेंगे, फाइव में से दो जो है वो संगीता को मिल रहे हैं, तो टोटल पेन कितने हैं, ट्वेंटी। तो टोटल में से संगीता के पास कितने आएंगे, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, टू फोर ज़ा एट, एट पेन्स आएंगे। यही हमसे पूछा था कि संगीता को कितना पेन मिलेंगे और शीला को कितना पेन मिलेंगे, तो ये हमने फाइंड आउट कर लिया। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।